नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का चौथा बजट पेश हुआ। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज देश का आम बजट डिजिटल तरीके से पेश किया। इसके साथ पीएम मोदी ने बजट को लोगों के अनुकूल और प्रगतिशील बताया है। बजट में टैक्स स्लैब में फिलहाल कोई बदलाव नहीं किया गया है, जिससे मिडिल क्लास जरूर मायूस दिखाई दे रहे हैं। वहीं बजट को लेकर आदर्श व्यापार मंडल के अध्यक्ष संजय गुप्ता ने प्राइम टीवी के साथ खास बातचीत की।
प्रधानमंत्री मोदी सरकार की जो वित्त मंत्री है उनकी तरफ से देश का जो दूसरा चौथा बजट पेश किया गया है, वहीं इन्हीं सब खास मुद्दों को लेकर जो आदर्श व्यापार मंडल है उसके अध्यक्ष संजय गुप्ता जी हमारे साथ हैं। तो सर, कितना खुश हैं आप बजट से?
<laughs> ये आपने शुरू में ही ऐसा प्रश्न पूछ लिया। आ, इस बजट से हम लोग आज खुश नहीं, नाखुश हैं और इस बजट बजट ने घनघोर निराशा व्यापारियों को दी है, उद्यमियों को दी है। आज के बजट से हम लोगों को बड़ी उम्मीदें थी। हम लोग ये मानकर चल रहे थे कि पांच राज्यों में चुनाव हैं तो ऐसे में वित्त मंत्री जी पिटारा खोलेंगी और हम सभी के लिए जितने भी क्षेत्र हैं सभी वर्गों के लिए कुछ ना कुछ देंगी। लेकिन अगर व्यापारियों के दृष्टिकोण से देखा जाए तो ना कोई पॉलिसी की घोषणा हुई, ना ई कॉमर्स के लिए कोई घोषणा हुई, ना जीएसटी को लेकर के कोई बात हुई, ना व्यापारियों के लोन के लिए कोई बात हुई, ना व्यापारियों की सुरक्षा की बात हुई, ना व्यापारियों के स्वास्थ्य बीमा की बात हुई। किसी भी क्षेत्र के लिए कोई बात व्यापारियों के लिए नहीं की गई। साथ ही साथ दो लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त व्यवस्था एमएसएमई सेक्टर के लिए की है, लेकिन उसका भी क्लासिफिकेशन नहीं किया, उसको भी उन्होंने बताया नहीं कैसे कैसे उसका होगा। साठ लाख रोजगार की बात कही है, कैसे देंगे, कब देंगे, ये क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि पहले हम लोग इसको देख चुके हैं। हाँ, शिक्षा के क्षेत्र में, डिजिटल के क्षेत्र में जो बातें उन्होंने कही हैं वो स्वागत योग्य है। अगर वो धरातल पर आएंगे तो निश्चित रूप से उसका लाभ मिलेगा। हाईवे के लिए और रोपवे उन्होंने जो बात कही है वो कुछ चीज़ें ठीक हैं। हालांकि रोपवे कोई बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं, लेकिन हाईवे जो है ठीक सब्जेक्ट है, उसमें उन्होंने काम की बात कही है। चिकित्सा को लेकर के कुछ उन्होंने अपनी प्लानिंग की है और चिकित्सा के क्षेत्र में खैर भारत ने अच्छा काम भी किया है। लेकिन व्यापारियों के लिए आज का बजट बिल्कुल जीरो रहा, घनघोर निराशाजनक रहा।
वहीं क्रिप्टो को अब लीगल अथॉरिटी मान ली गई है, लीगल कॉइन हो गया है और उसको उसकी कमाई का तीस फीसदी हिस्सा सरकार को जाएगा, तो ये कहाँ तक कारगर साबित?
इसको भी समझना पड़ेगा। क्रिप्टो करेंसी भी अभी तक की एक तो देश में भी अपराध था और इसमें काफ़ी लोगों का पैसा जा चुका है, डूब चुका है और सरकार ने आज ये भी उसमें कहा हुआ है कि अगर घाटा भी होगा तब भी आपको टैक्स देना होगा। तो हमको लगता है कहीं ना कहीं सरकार को भी इस बात की आ, आ, अनुमान है कि इसमें घाटा भी होगा। तो ऐसे में ये करेंसी कितनी उपयोगी होगी भारत के लिए, ये भी अभी देखना पड़ेगा। लेकिन आ, अभी ये एक बड़ा सवाल है और इस करेंसी को पूरा समझना पड़ेगा अभी।
वहीं सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि कपड़े, जूते, मोबाइल फोन और उसके तमाम गैजेट्स सस्ते किए जाएंगे, साथ ही साथ ऐसे कई सारे ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाए जाएंगे जहां पे शिक्षा प्रदान की जाएगी। अब तक बारह बताया जा रहा है और उसे दो सौ की संख्या की जा रही है, तो इस पे क्या कहेंगे?
अगर संख्या की जाए तो अच्छी बात है और आज की आवश्यकता भी इस बात की, हम लोगों ने देखा कोविड कॉल में सभी चीज़ें ऑनलाइन रही, तो ये बहुत आवश्यक है। और हम लोगों की आदर्श व्यापार मंडल की सरकार से ये भी मांग है कि जब आप सब क्षेत्रों में ऑनलाइन की बात कर रहे हैं तो व्यापारियों को भी ऑनलाइन कैसे मजबूत करेंगे, हम कब तक अमेज़ॉन के भरोसे रहेंगे और भारत की विदेशी मुद्रा को दूसरे देश में भेजते रहेंगे। अमेज़ॉन जैसी कंपनियों के शिकंजे में भारत का व्यापारी जकड़ता जा रहा है, तो आप व्यापारियों को भी ऑनलाइन लाने के लिए, भारतीय व्यापारियों को ऑनलाइन लाने के लिए क्या कर रहे हैं, ये भी एक चिंता की बात है और ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है।
अच्छा, वहीं देखा जाए तो पहले मोबाइल फोन या तमाम गैजेट्स, कपड़े दुकानों से बिकते थे, मगर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के आने के बाद वो चीजें अब जो ग्राहक हैं वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से खरीद लेते हैं और दुकान तक नहीं पहुंचते हैं। तो इस बार के बजट में कुछ ऐसा देखने को मिला?
नहीं, इस बजट में कुछ भी ऐसा नहीं था। यही मैंने कहा कि ई कॉमर्स के लिए एक पॉलिसी बननी चाहिए, लेकिन ई कॉमर्स की पॉलिसी की कोई बात नहीं हुई। ऑनलाइन अब व्यापार करने की एक नई विधा है, इस विधा को अब ना कोई रोक सकता है क्योंकि ये जनता की आवश्यकता बन गई है। लेकिन भारतीय व्यापारियों को प्रतिस्पर्धा करने के लिए समान अवसर मिले, समान प्लेटफॉर्म मिले, इसकी सरकार को चिंता करनी चाहिए। मैंने जैसे पहले कहा कि अमेज़ॉन के टक्कर पे केंद्र सरकार को देश में एक अपना प्लेटफॉर्म तैयार करना पड़ेगा ताकि भारत के व्यापारी भी उसकी टक्कर ले सकें और भारत का व्यापार बच सके।
तो हमारे साथ थे आदर्श व्यापार मंडल के अध्यक्ष संजय गुप्ता, जिनका साफ तौर पे कहना है कि व्यापारी वर्ग के लिए कुछ खास काम नहीं हुआ है, वहीं शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम हुआ है। कैमरामैन दीपक के साथ विभांशु, Prime TV, लखनऊ।
और इसी के साथ Prime TV की इस खास रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Prime TV के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।